हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel hydrogen world class पर। तो आज हम भारत तथा विश्व के कुछ ज्वालामुखी के बारे में चर्चा करेंगे तथा उनसे रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में चर्चा करेंगे और ये किस देश में पाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम ज्वालामुखी की परिभाषा के बारे में चर्चा करेंगे।
तो ज्वालामुखी की परिभाषा दी गई है। ज्वालामुखी पृथ्वी की सतह पर वह छिद्र होता है जिसमें मैग्मा, जलवाष्प और विभिन्न प्रकार की गैसें बाहर आती हैं। ज्वालामुखी क्रिया के दौरान सर्वाधिक मात्रा में जलवाष्प बाहर निकलता है। पृथ्वी के गर्भ से मैग्मा के बाहर आने तथा उसके लावा बनने की संपूर्ण प्रक्रिया प्रक्रिया को ज्वालामुखी क्रिया कहते हैं। तो ये जो धुआं जैसा दिख रहा है इसे राख के बादल कहते हैं और ये जो जमी हुई लावा की परत होती है और ये लावा का बहाव होता है और क्रेटर होता है। क्रेटर जो ज्वालामुखी का मुख होता है उसे क्रेटर कहते हैं।
वेंट को लावा नली, स्किल को भूपर्पटी तथा मैग्मा चैम्बर को मैग्मा की दुकान कहते हैं।
तथा ज्वालामुखी के आग के गोलों को प्यूमिस बम कहते हैं। ज्वालामुखी के प्रकार। ज्वालामुखी तीन प्रकार के होते हैं, सक्रिय ज्वालामुखी, सुसुप्त ज्वालामुखी और मृत ज्वालामुखी। ज्वालामुखी तो सक्रिय ज्वालामुखी के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो ज्वालामुखी और देश की कौन कौन से देश में पाई जाती हैं? स्ट्रोम्बोली भूमध्य सागर में, कोटोपैक्सी इक्वाडोर में, दक्षिण अमेरिका, बैरन द्वीप, अंडमान निकोबार जो कि भारत में है। इसके बाद आता है सुषुप्त ज्वालामुखी। सुषुप्त ज्वालामुखी में देखेंगे कि विसुवियस जो होता है इटली का है, फ्यूजियामा जापान का है और क्राकाटाओ इंडोनेशिया का है और नारकोंडम अंडमान निकोबार जो कि भारत में स्थित है। ज्वालामुखी आता है, तीसरा ज्वालामुखी आता है मृत ज्वालामुखी। इसका होता है किलिमंजारो अफ्रीका तंजानिया में स्थित है।
चिम्बाराजो इक्वाडोर दक्षिण अमेरिका में स्थित है। कोह सुल्तान ईरान में स्थित है।
इसके पश्चात हम कुछ और ज्वालामुखी के बारे में चर्चा करेंगे। तो नंबर एक पे आते हैं ओजेस डेल स्लेडो जो कि अर्जेंटीना व चिली के मध्य दक्षिण अमेरिका में स्थित हैं। और नंबर दो पे आते हैं कोटोपैक्सी जो कि इक्वाडोर के दक्षिण अमेरिका में स्थित है। और नंबर तीन पे आता है मोना लोआ जो कि हवाई द्वीप यूएसए में स्थित है। और नंबर चार पे आते हैं माउंट एटना जो कि इटली में स्थित है। और नंबर पाँच पे आते हैं विसुवियस जो कि इटली में स्थित है। और नंबर छः पे आते हैं स्ट्रोम्बोली जो कि लिपारी द्वीप भूमध्य सागर में स्थित है। इसके बाद आता है कटमई जो कि अलास्का में स्थित है और चिम्बाराजो इक्वाडोर दक्षिण अमेरिका में स्थित है। इसके बाद फ्यूजियामा जो कि जापान में स्थित है और किलिमंजारो अफ्रीका के तंजानिया में स्थित है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा।